Hello everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेंट लाया वो LTTS share latest news stock to buy now. आज के दिन पे करीबन अठारह परसेंट का रैली स्टॉक में आते हुए देखा था। उस रैली का कारण था कल के दिन पे स्टॉक ने अपने Q four Q number Q one numbers declare किया और उसके चलते हुए यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रैली 18 परसेंट का स्टॉक में हमने चलते हुए देखा था। स्टॉक को मैंने करीबन दो महीने पहले रिकमेंड किया था, जब ये स्टॉक करीबन 2500 के आसपास ट्रेड कर रहा था। रिसेंटली हमने देखा Q1 numbers आने के पहले ये स्टॉक 2800 के आसपास था और आज के दिन हम देख रहे हैं ये स्टॉक ऑलमोस्ट 3400 के आसपास इसने क्लोजिंग दिया है। बहुत ही बढ़िया रैली दिया है पिछले दो दिनों में। कल के दिन पे भी रैली दिया था, आज के दिन पे भी रैली दिया है। बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, एल टी ग्रुप का स्टॉक है, हम सभी जानते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट पिछले तीन दिनों से मैं ऐसे कुछ जायंट्स ला रहा हूँ आपके पोर्टफोलियो के लिए जो आपको बाय डिफ़ॉल्ट छोटी क्वांटिटी तो छोटी क्वांटिटी में अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कीजिए। सबसे पहला मैंने बताया था एच डी एफ सी परसों के दिन पे, कल के दिन पे मैंने आपको बताया माइंड ट्री, और आज के दिन पे मैं फिर से एक बार रिपीट रिकमेंड कर रहा हूँ LTTS को, जो मैंने दो महीने पहले भी मेरे चैनल पे रिकमेंड किया था। आप जाके चेकआउट कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट वीडियोस के प्लेलिस्ट में। तब ये स्टॉक करीबन 2500 के आसपास था और आज हम देख रहे हैं 3400 के आसपास। ये पिछले तीन महीने में ये स्टॉक आ चुका है। बहुत ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक है और वीडियो को एंड तक जरूर देखना, तब जाके स्टॉक के बारे में, इस स्टॉक का इंपॉर्टेंस आपको पता चलेगा और मैं क्यों इस स्टॉक को रिकमेंड कर रहा हूँ फिर से एक बार इस चैनल में, वो आपको पता चलेगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो की शुरुआत में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि दिन में दो बार कुछ ना कुछ अच्छी लर्निंग्स मिले जिससे आपका पोर्टफोलियो और प्रॉफिटेबल हो सके। तो चलिए सबसे पहले वीडियो की शुरुआत में सबसे पहले नए सब्सक्राइबर्स को अपने बारे में कुछ बताना चाहूँगा। मैं एक सेबी रजिस्टर्ड ऑथराइज पर्सन हूँ since 2007, associated with one of the top most broking firms in India, financial consultant, investment advisor, mutual fund manager, SIP manager, advisory products है काफ़ी सारे हमारे कंपनी के, और हमारी कंपनी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है क्लाइंट्स के लिए। सबसे पहले वीडियो का एक ओवरव्यू ले लेते हैं, कौन से कौन से सेक्शंस में इस वीडियो को डिवाइड किया है वो समझ लेते हैं। In this video we will see the insight on Q one numbers of LTTS stocks. We will see the MF data for the June month. We will see the returns percentage of the stock. We will see the levels and SMA levels. We will see the shareholding pattern and we will see the chart pattern of the stock. तो चलिए सबसे पहले रेवेन्यू पे नज़र डालते हैं। Q1 results के रेवेन्यू एग्जैक्टली क्या आया है। अगर पिछले साल जून की बात करें तो जून में अगर देखें तो थर्टी, सबसे पहले मार्च की बात, जून की बात करते हैं, थर्टीएथ जून 2020 की बात करें तो रेवेन्यू था करीबन तेरह हज़ार अस्सी करोड़ के आसपास। और अगर इस समय अगर आप देखें रेवेन्यू है पंद्रह हज़ार छः सौ छब्बीस करोड़ के आसपास, यानी ऑलमोस्ट 200 करोड़ का यहाँ पे दो सौ कह सकते हैं टू बी प्रिसाइज दो दो हज़ार छः सौ करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू बढ़ चुका है। ईयर ऑन ईयर बेसिस अगर हम देखें तो तो रेवेन्यू बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे अच्छे से ग्रो हुआ है। एक्सपेंसेस की बात करें तो एक्सपेंसेस इन लाइन रहा है। एज ऑन जून 2020 की एक्सपेंसेस की बात करें तो 11,480 करोड़ के आसपास था और अगर जून 2021 की बात करें तो 12,670 करोड़ के आसपास, क्योंकि रेवेन्यू बढ़ा है तो बाय डिफ़ॉल्ट एक्सपेंसेस भी बढ़े हैं, लेकिन इन प्रपोर्शन बढ़ा है, यानी एक्सपेंसेस को ज़्यादा बढ़ने नहीं दिया है कंपनी ने। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो as on March June 2020 profit था करीबन 1590 करोड़ के आसपास और इस समय अगर टोटल प्रॉफिट देखें तो 2950 करोड़ के आसपास, यानी ऑलमोस्ट यहाँ पे अगर देखें तो 1300 करोड़ का टोटल प्रॉफिट बढ़ा है। अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो ग्यारह सौ एक, ग्यारह सौ अस्सी करोड़ के आसपास यहाँ पे टोटल नेट प्रॉफिट था एज ऑन जून 2020 और अगर जून 2021 की बात करें तो नेट प्रॉफिट है 2170 करोड़ के आसपास, यानी ऑलमोस्ट 1000 करोड़ का नेट प्रॉफिट यहाँ पे बढ़ चुका है। तो कंपनी ने बेहतरीन रिजल्ट दिया है और हम सभी जानते हैं या इस समय due to pandemic IT companies अच्छा परफॉर्म कर रही है और उसके चलते हुए यहाँ पे टोटल प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट और साथ ही में रेवेन्यू भी अच्छे से ग्रो किया है। एक्सपेंसेस को इन प्रोपोर्शन रखना है in terms of revenue generation. Earnings per growth की बात करें यानी ईपीएस की बात करें तो अर्निंग्स पर शेयर यहाँ पे एज ऑन जून 2020 देखिए तो 11.10 के आसपास था, यानी ग्यारह रुपये दस पैसे के आसपास। और इस समय अगर जून 2021 का अर्निंग्स पर रेशियो देखें, अर्निंग्स पर इक्विटी शेयर देखें तो यहाँ पे है 20.44, यानी ग्यारह रुपया दस पैसे का बढ़कर अर्निंग्स पर शेयर हो चुका है यहाँ पे 20.44। तो करीबन नौ रुपये का ग्रोथ हुआ है एक पिछले एक साल में। LTTS की बात करें, आज के दिन के क्लोजिंग की बात करें तो करीबन 3450 के आसपास इसने आज क्लोजिंग दिया है, करीबन 18% का रैली दिया है, करीबन पाँच साढ़े पाँच सौ रुपये का ग्रोथ दिया है एक ही दिन में इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर्स को। पिछले एक साल में अगर निफ्टी के साथ कंपेयर करें तो 86% का रिटर्न दिया है, जबकि निफ्टी ने सिर्फ 54% का रिटर्न दिया है। मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो करीबन 35,790 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर हम साथ में अगर mutual fund data for June month की बात करें तो 15 mutual fund companies have bought and 19 mutual fund companies have bought and 15 mutual fund companies have sold with a difference of 57,106 shares, यानी ऑलमोस्ट सत्तावन हज़ार शेयर्स यहाँ पे इन एंड आउट हुए between 19 mutual fund companies buying and 15 mutual fund companies selling. तो म्यूचुअल फंड डेटा भी यहाँ पे डिसेंट दिख रहा है। एक मंथ के रिटर्न की बात करें सिर्फ एक परसेंट का रिटर्न है यहाँ पे, तीन मंथ में एट परसेंट का रिटर्न, सिक्स मंथ्स में एट परसेंट का रिटर्न, लेकिन अगर एक साल की बात करें तो एक साल में 102% का रिटर्न है। रिटर्न्स परसेंटेज को देखते हुए क्लियर कट दिख रहा है कि पिछले छः महीने में ये स्टॉक कंसोलिडेशन मोड में था, ज़्यादा रिटर्न नहीं दे रहा था, लेकिन पूरा कंसोलिडेशन आज एक ही दिन में इसने रिटर्न दे दिया है, अठारह परसेंट का ग्रोथ दिया है पूरे एक, एक ही दिन में स्टॉक ने। और अगर तीन साल की बात करें तो तीन साल में ये स्टॉक ने 126% का रिटर्न दिया है।
आरएसआई इस समय 56 के आसपास है, in spite of giving 18% of rally, फिर भी आरएसआई इस समय 56 के आसपास है। एमएफआई देखें तो 65 के आसपास है। तो दोनों इस समय न्यूट्रल जोन में, ना ही ओवरबॉट सिचुएशन में, ना ही ओवरसोल्ड सिचुएशन में। तो इस लेवल पे भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको बाय ऑन डिप्स लगाना है, बाय ऑन डिप्स का स्ट्रैटेजी अपनाना है, पहला इंस्टॉलमेंट कल के दिन पे लगाइए। सेकंड इंस्टॉलमेंट मैं रिकमेंड करूंगा एज पर एसएमए लेवल 2850 का इसका 30 डे एसएमए है, यानी सेकंड इंस्टॉलमेंट आपको लगाना है करीबन 2900 के आसपास। 50 डे एसएमए 2755, 100 डे एसएमए 2700 के आसपास और 200 डे एसएमए 2360 के आसपास। यानी इस लेवल पे तो ये स्टॉक अभी बाय डिफॉल्ट नहीं आएगा, लेकिन अगर आपको डिफेंसिव प्ले करना है, बाय ऑन डिप्स का स्ट्रैटेजी अपनाना है, पहला इंस्टॉलमेंट कल के दिन पे लगाइए और सेकेंड इंस्टॉलमेंट मैं रिकमेंड करूंगा आपको बाइंग करने के लिए 2900 के आसपास, जो है 30 और 50 डे एसएमए के बीच का level. Price and volume data देखें तो कल के दिन पे 6 लाख का वॉल्यूम हुआ था, जिसमें से 1 लाख की डिलीवरी क्वांटिटी थी, यानी ऑलमोस्ट 15% का डिलीवरी क्वांटिटी कल के दिन पे देखा। उसके पहले वेनसडे के दिन, ट्यूसडे के दिन देखे तो 3 लाख का ट्रेडिंग वॉल्यूम था, जिसमें से अगेन 1 लाख की डिलीवरी क्वांटिटी थी। एक वीक का एवरेज देखें तो 3 लाख का ट्रेडिंग वॉल्यूम, जिसमें से 91,000 का डिलीवरी क्वांटिटी है। और एक मंथ के एवरेज की बात करें तो 2 लाख का यहाँ पे ट्रेडिंग क्वांटिटी है, जिसमें से 71,000 के आसपास डिलीवरी क्वांटिटी देखा गया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के बाद 74% के आसपास है। एफआईएस की बात करें तो 8.92, डीआईएस 6.68 और पब्लिक होल्डिंग्स की बात करें तो 10.16 के आसपास, यानी डी जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी काफ़ी डिसेंट है इस पर्टिकुलर स्टॉक का। चार्ट पैटर्न की बात करें तो पिछले कह सकते पाँच दिन में इसका जो बॉटम था वो था 2802 के आसपास और आज के दिन पे हमने देखा स्ट्रॉन्ग रैली 3400 का इसने दे दिया है। एक मंथ के बॉटम की बात करें तो 2716 के आसपास था, जो आज के दिन पे क्लोजिंग दिया है 3450। और अगर तीन मंथ के क्लोजिंग की बात, तीन महीने का बॉटम देखे स्टॉक का, वो था करीबन 2460 यानी 2500 के आसपास ही जब मैंने वीडियो बनाया था तीन महीने पहले, तब ये 2500 के आसपास ट्रेड कर रहा था और इस समय अगर हम देखें तो 3400 के आसपास ये स्टॉक आ चुका है। आज के दिन पे 3450 का इसने क्लोजिंग दिया है। बाय डिफॉल्ट बढ़िया रैली दिया है स्टॉक ने और आने वाले समय में बहुत ही बढ़िया रिटर्न ये आपको स्टॉक दे सकता है। आशा करता हूँ आज का जो वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को शेयर करना, वीडियो को सब जितना हो सके लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को शेयर करना। आपके स्क्रीन पे आपको मेरा मोबाइल नंबर, मेरा ईमेल आईडी, मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फ्लैश हो रहे हैं, साथ ही में मेरे वेबसाइट का नाम फ्लैश हो रहा है। अगर आपको एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो में कोई कंसल्टेशन कोचिंग की ज़रूरत है, वेबसाइट पे लॉगिन कीजिए, कंसल्टेशन कोचिंग बुक कीजिए। एग्जैक्टली आपको आपके हर एक प्रॉब्लम का उस कंसल्टेशन कोचिंग में सॉल्यूशन मिल जाएगा। Thank you.